भारत को फिर से गौरवानवित करते हुए दीपिका पादुकोन फीफा वर्ल्ड काप ट्रोफी से परदा उठाने वाली पहली भारतिय बन गई हैं। सुपस्टा और भारत के सबसे बड़े ग्लोबल अम्बैसडर फीफा वर्ल्ड काप ट्रोफी को एक स्पेशल कमीशन किये गए ट्रक में ले गए और लुसल स्टेडियम में इसको लॉंच किया। 6.175 किलोग्राम और 18 कैरेट सोने और मेला काइट से बनी इस ट्रोफी को केवल कुछ खास लोगों द्वारा ही छुआ और पकड़ा जा सकता है जिसमें फीफा वर्ल्ड कप के पूर्व विजेता और हैद्स ओफ स्टेट शामिल हैं। जो इसे दीपिका पादुकोन के लिए एक स्मार्किय वैश्विक बेंचमार्क बनाते हैं। क्याप्चा करती दिखाई दी। दीपिका पादुकोन ने अपने करिया के दोरान अपने देश भारत को गर्व करने के कई कारण दिये हैं। अब फीफा वर्ल्ड काप ट्रोफी लांच के साथ ही एक्टर, प्रोड्यूसर, एंटरप्रेन्योर और मेंटल हेल्थ एडवोकेट ने अपनी वैश्वे को प्लब्धियों में चार चांद जोड लिये हैं। प्रतिष्ठित कांस फिल्म फेस्टिवल में भारत का प्रतिनिधित्व करने के बाद वह जूरी सदस्य बनी। तक कि लेविस और एडिडास जैसे पॉप कल्चर ब्रांड के दिगजों के लिए ग्लोबल फेस के रूप में चुना गया है। दोबार टाइम मेगजीन पुरसकार विजेता को भी अकसर दुनिया के अलग-अलग शेत्रों की जानी मानी हस्तियों के साथ मान्यता दी गई है। झाल